सभी को कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और दिलचस्प कहानियाँ लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ आपको पसंद आए। सिर्फ एक जिद और तबाह हुआ करियर, अचानक हुए गुमनाम, हैरान करने वाली है falguni pathak की कहानी। म्यूज़िक इंडस्ट्री में एक वक्त ऐसा भी आया जब हर किसी की जुबान पर सिर्फ falguni pathak के गाने हुआ करते थे। मैंने पायल है छनकाई जैसे गानों से वह रातों रात देश भर में लोकप्रिय हो गई थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2002 तक यानी पाँच साल तक उनका जादू खूब देखने को मिला, लेकिन अचानक ऐसा क्या हो गया कि वह गुमनाम हो गई। तो चलिए आज आपको बताते कि falguni pathak से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। आज भले ही falguni pathak नवरात्रि और डांडिया स्पेशल गाने तक सीमित हो गई हों, लेकिन एक दौर ऐसा भी था जब लोग उनकी आवाज़ के दीवाने थे। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2002 तक उनके गाने लोगों के जुबान पर रहा करते थे। उस वह इतनी पॉपुलर हो गई थी कि लोग उनके नए गानों के इंतज़ार में रहा करते थे। फाल्गुनी का करियर अचानक पतन की ओर बढ़ने लगा जब उन्होंने अपनी शर्त पर काम करने का फैसला किया था। दरअसल उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब फाल्गुनी का पहला म्यूजिक एल्बम याद पिया की आने लगी आया तो इस एल्बम ने लोगों के बीच धूम मचा दिया था। अपने पहले ही एल्बम से मिली ज़बरदस्त सफलता ने फाल्गुनी के हौसलों को काफ़ी भर दिया था। फिर उसके अगले ही साल उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने अपना दूसरा एल्बम रिलीज़ किया जिसका नाम था मैंने पायल है छनकाई। फाल्गुनी का दूसरा एल्बम भी चल पड़ा। इस तरह उन्होंने अपने एल्बम से दुनिया भर में अपनी ज़बरदस्त पहचान बनाती चली गई थी और उस दौर में हर तरफ शादी से लेकर किसी भी तरह की पार्टी में फाल्गुनी के गाने बजते सुनाई पड़ते थे। लेकिन इसी दौरान उनसे एक गलती हो गई और उनसे अचानक उनका करियर डूबने लगा। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जब उनका पहला एल्बम हिट हुआ था तब से ही कई म्यूजिक डायरेक्टर उनके लिए फिल्मों में गाने का ऑफर लेकर आया करते थे, लेकिन फाल्गुनी उन सभी ऑफर्स को ठुकराती चली गई। फाल्गुनी की इस एक जिद ने उनके करियर को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। दरअसल वह फिल्मों में नहीं गाना चाहती थी। हालांकि हिंदुस्तान टाइम्स को दिए गए अपने एक इंटरव्यू में फाल्गुनी से जब पूछा गया था कि सालों से लोग प्रोफाइल के साथ क्यों हैं, तो इस पर उन्होंने कहा था कि यह मेरा स्वभाव है, मैं साल भर शो करती हूँ, लेकिन मैं इतना मीडिया से भी नहीं हूँ, मैं हमेशा से ऐसी ही रही हूँ। अपने इसी इंटरव्यू में उन्होंने यह भी खुलासा किया था कि भले ही उन्हें Bollywood फिल्मों में गाने के कई ऑफर्स मिले, लेकिन उन्होंने कभी उन्हें लेने के बारे में नहीं सोचा। उन्होंने कहा था, मैंने Bollywood को कभी गंभीरता से नहीं लिया, मुझे ऑफर तो मिले थे, लेकिन जब आप Bollywood में एंट्री करते हैं तो आपको दोगुनी मेहनत भी करनी पड़ती है। मैं अपने शो और एल्बम करके खुश थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद आप सभी का। मेरा आप सभी को प्रणाम। आपका दिन शुभ हो।